आज मैं आपके लिए गेहूं के आटे से बना हुआ बहुत ही टेस्टी, चटपटा, हेल्दी और न्यूट्रिशियस नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूं, जिसे हम गेहूं के आटे से बनाएंगे। ये इतना हेल्दी है कि अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो आपको लगेगा कि आपने कंप्लीट मील ले ली है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल ले लिया है। इसमें एक कप गेहूं का आटा डालेंगे और साथ ही इसमें एक कप बारीक कटी हुई और अच्छे से धोई हुई पालक डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधी छोटी चम्मच अजवाइन को हाथ से इस तरीके से क्रश करके डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। एक छोटी चम्मच देसी घी डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर ऑयल भी डाल सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका टाइट डो लगा के तैयार कर लेंगे। टाइट हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि हमने इसमें नमक डाला है और नमक डालने के बाद पालक भी अपना पानी छोड़ती है, जिसकी वजह से ये आटा बाद में थोड़ा पतला हो सकता है। तो इसलिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा टाइट डो लगाना है। और ये देखिए हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है। आप इसे ढक करके 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। और तब तक हम इसके लिए stuffing की तैयारी कर लेते हैं जल्दी से। मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल ले लिया है। इसमें एक चौथाई कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो यहाँ पर आप प्याज ना डालें। बिना प्याज के भी ये परांठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। अब इसमें एक चौथाई कप ही उबले हुए sweet corn डाल देंगे, जिसे हमने रफली काट लिया है छोटा-छोटा। एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे। अगर आपके पास तिल नहीं है तो आप यहाँ पर तिल को स्किप कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच अदरक को कद्दूकस करके डाल देंगे या फिर बारीक काट कर डाल दीजिए। एक हरी मिर्च बारीक काट कर डाल देंगे। ये बहुत ज़्यादा तीखी वाली हरी मिर्च नहीं है। अब यहाँ पर मैंने 60 ग्राम पनीर ले लिया है और इसको इस तरीके से ग्रेट करके डालेंगे। अगर कप से नापेंगे तो तकरीबन आधा कप पनीर है। अब इसमें अमूल का प्रोसेस चीज़ डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक क्यूब लिया है, एक ही डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। इसमें एक छोटी चम्मच pizza seasoning डाल देंगे या फिर आप इसमें ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच chilli flakes डाल देंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और साथ ही नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। दो बड़े चम्मच हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप इस stuffing को टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको नमक या मिर्ची या फिर कुछ भी कम लगे तो आप इसमें और भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर आटा देख लेते हैं। आटा अच्छे से सेट हो गया है। इसमें से एक लोई तोड़ लेंगे। यहाँ पर इतने आटे से आपकी चार लोई बनकर के तैयार होंगे, यानी हमारे चार स्टफ परांठे बन जाएंगे आराम से। अब इसको सूखे आटे से कोट कर लेंगे और इसको बेल लेंगे। हमें इसे पतला बेलना है। ये देखिए हमने इसे पतला रोटी के जैसा बेल लिया है। और अब इसके ऊपर तीन बड़े चम्मच भर करके हम ये stuffing रख देंगे और इसे इस तरीके से ट्रायंगल शेप दे देंगे।
पहले से ही हम इस तरीके से शेप दे देते हैं तो परांठे की जो शेप है वो परफेक्ट आती है। साथ ही हमें इसे बहुत ज़्यादा बेलना नहीं पड़ता है, जिसकी वजह से stuffing के बाहर आने के चांसेस ही नहीं रह जाते। अगर आप बिगिनर हैं और स्टफ़ परांठा बनाने में आपको दिक्कत आती है तो इस तरीके से अगर आप परांठे बनाएंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये देखिए, हमने इस तरीके से इसे तीनों साइड से फोल्ड कर दिया है और इसको ट्रायंगल शेप दे दी है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डाल देंगे दोनों साइड ही और इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। किनारों पर हम अच्छे से बेल लेंगे। ये देख, इस तरीके से हमने इसे बेल लिया है। अब मैंने यहाँ पर तवा पहले ही गर्म कर लिया है। इसके ऊपर हल्का सा घी लगा देंगे और इसके ऊपर ये परांठा डाल देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसको सिकने देंगे। और जब तक ये हमारा परांठा सिक रहा है, इधर हम दूसरा परांठा जल्दी से बेल लेते हैं। इसी तरीके से मैंने इसे पतला बेल लिया है देखिए। और अब इसके ऊपर तीन चम्मच stuffing रख देंगे और अब इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे तीनों साइड से। ये देखिए, इसे ट्रायंगल शेप हमने दे दी है, तीनों साइड से अच्छे से फोल्ड कर दिया है। सूखे आटे से कोट करेंगे और इसे बेल लेंगे। बहुत ही आसानी से बहुत ही टेस्टी परांठे ये बन करके तैयार हो जाते हैं। ये देखिए, ये नीचे से परांठा जब हमारा सिक गया है तो हम इसे पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हम इसे कच्चा पक्का होने तक अच्छे से सेक लेंगे। दोनों साइड से परांठा हल्का सा सिक गया है तो हम इसके ऊपर घी लगा देंगे और इसे पलट कर अच्छे से गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। ऊपर भी घी लगाएंगे, दोनों साइड हल्का हल्का घी लगाकर देखिए हमने इस परांठे को अच्छे से सेक लिया है और ये तैयार हो गया है। तो बस इसे उतार लेंगे और दूसरे परांठे भी हम बिल्कुल इसी तरीके से सेक लेंगे। और ये देखिए हमारे पालक पिज़्ज़ा परांठा बनकर के तैयार है। आप इसे क्या नाम देंगे मुझे ज़रूर बताएं। मेरे घर में तो सबको बहुत पसंद आए हैं और ये मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए इसकी stuffing कितनी बढ़िया लग रही है देखने में, मतलब खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। मैंने इसमें चीज़ कम डाला है, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही न्यूट्रिशियस परांठा है क्योंकि हमने इसमें पालक डाली है। अगर बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से परांठे बनाकर दीजिए, बड़े शौक से खा लेंगे। और अब हम इसके साथ सर्व करने के लिए बनाएंगे एक स्पेशल रायता। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी दही ले ली है, इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई, एक चम्मच टमाटर डाल देंगे बारीक कटा हुआ और एक चम्मच ही बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। थोड़ा सा pizza seasoning डालेंगे और इन्हें अच्छे से mix कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और एक चुटकी ही इसमें काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसे mix कर लेंगे। और लीजिए हमारा ये रायता बनकर के तैयार हो गया है। अब हम इसे थोड़े से pizza seasoning के साथ गार्निश कर देंगे। और लीजिए हमारा सुबह का हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनकर के तैयार है।
इस नाश्ते की तैयारी आप पहले से एडवांस में करके भी रख सकते हैं, यानी आटा मल करके आप रात को ही रख सकते हैं। stuffing भी पूरी तैयार कर लीजिए, बस आप उसमें नमक ना डालें, नमक आप सुबह डालें जब आपको इसका नाश्ता बनाना हो। तो इस तरीके से सुबह की भागदौड़ में भी आप ये नाश्ता फटाफट बना करके सबको सर्व कर सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है और साथ ही हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स, मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट बेहद शानदार है।
आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने channel Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.